दोस्तों, इस मूवी में हमें एक ऐसी बीमारी के बारे में बताया जाता है जिससे आदमी ज़ॉम्बी बन जाता है और इस बीमारी से मानवता को कितना नुकसान पहुंचता है और कैसे इस बीमारी की शुरुआत हुई हमें बताया जाता है। और वहीं अपनी फैमिली को बचाने के लिए Gerry कैसे इस बीमारी का इलाज ढूंढता है, ये मूवी आपको अच्छे से समझाती है। नमस्कार दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग में हमें Gerry और उसकी फैमिली को दिखाया जाता है और वहीं हमें टीवी पर दिखाया जाता है कि बहुत सी जगह आर्मी शासन लागू कर दिया गया है और वो सब तैयार होकर घर के बाहर निकल जाते हैं, जहां बहुत ट्रैफिक में वो फंस जाते हैं और वहीं हर तरफ पुलिस और आर्मी वाले घूम रहे होते हैं। तभी एक पुलिस वाला Gerry की गाड़ी का कांच तोड़कर चला जाता है, जिससे वो गाड़ी के बाहर निकलकर वहां का माहौल देखता है। और तभी एक जगह बम फटने की आवाज़ आती है और एक ट्रक वाला पुलिस वाले को उड़ा देता है, जिससे उसके पीछे Gerry अपनी गाड़ी लगा देता है और इन सब से उसकी बेटी डर जाती है और तभी उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। और हम देखते हैं कि कुछ लोग पागल होकर एक दूसरे को काटने लगते हैं और काटने के बाद वो लोग उनके जैसे ही बन जाते हैं। और वहीं Gerry उस गाड़ी को वहीं छोड़कर दूसरी गाड़ी में बैठ जाता है, लेकिन वो अजीब लोग उसके पीछे पड़ जाते हैं और वो गाड़ी को चलाकर वहां से भाग जाता है। और हम देखते हैं कि हर जगह तबाही हो जाती है और Gerry की बेटी की तबीयत खराब हो जाती है। और तभी उसे टियरी का कॉल आता है जो उसे हेलीकॉप्टर से बचाने की बात करता है। और उसके बाद वो लोग एक स्टोर के अंदर जाते हैं जहां Gerry अपनी बेटी की दवाइयाँ ढूंढता है और एक आदमी उसे दवाई दे देता है। और वहीं कुछ लोग उसकी बीवी को लूटने की कोशिश करते हैं, जिससे वो एक को मार देता है। और बाहर आकर वो देखता है कि उनकी गाड़ी चोरी हो जाती है और वो टियरी को कॉल करके सामने वाली बिल्डिंग के बारे में बताता है और टियरी उसे सुबह हेलीकॉप्टर भेजने की बात बताता है और वो उस बिल्डिंग में चले जाते हैं, लेकिन ज़ॉम्बी उनके पीछे पड़ जाते हैं, जिससे वो दरवाज़ा बंद कर देता है और किसी के घर में घुस जाते हैं। और एक रात गुजारने के बाद Gerry उस आदमी और उसकी फैमिली से साथ में चलने को कहता है, लेकिन वो मना कर देते हैं। और Gerry और उसकी फैमिली तैयार होने के बाद उस घर से निकल जाते हैं और हम देखते हैं कि उनके घर पर ज़ॉम्बी अटैक कर देते हैं और ये जैसे ही सीढ़ी पर चढ़ रहे होते हैं कि ज़ॉम्बी इन पर अटैक कर देते हैं और Gerry उन्हें मारता है और अपनी फैमिली को छत पर भगा देता है। तभी Gerry उस आदमी के बेटे को देखता है जो जिंदा बच गया होता है और Gerry उसे साथ लेकर छत पर आ जाता है और ये लोग ज़ॉम्बी के पकड़ने के पहले वहां से हेलीकॉप्टर में भाग जाते हैं और हेलीकॉप्टर में आकर आर्मी जहाज पर आ जाते हैं, जहां बहुत से अफसर मौजूद रहते हैं।
और उन्हें रुकने के लिए एक रूम दिया जाता है। और वहीं उसका दोस्त उसे बताता है कि राष्ट्रपति मर चुके हैं और बहुत से ऑफिसर लापता हैं और हर जगह अफरा तफरी है। साथ ही हर शहर की हालत बहुत ख़राब है और लगभग दुनिया के हर कोने में ये फैल गया है और किसी को ये नहीं पता होता कि ये कैसे फैला है और इसे कैसे रोकना है, जिससे सब परेशान होते हैं। और वो उसे डॉक्टर फर्स्टबैच को दिखाता है जो इस बीमारी का टीका बनाने में उनकी मदद करने आए होते हैं और उसे बताता है कि एक जीमेल के जरिए उन्हें पता चला है कि जिन लोगों को यह बीमारी होती है उन्हें ज़ॉम्बी कहा जाता है और ये जीमेल उन्हें दक्षिण कोरिया के हैम्फ्रीज कैंप से आया होता है। और वो जेरी को बताता है कि अगर उन्हें पता चल जाए कि इस बीमारी की शुरुआत कैसे हुई तो वो इसके आधार पर वैक्सीन बना सकते हैं। और एक ऑफिसर आकर उससे मिलता है और उसे बताता है कि उसने उनकी फाइल देखी है जिसमें उसने बहुत से मिशन को पूरा किया है और उसे डॉक्टर फैसबैच के साथ उस जगह पर जाने को कहता है जिस जगह वो कैंप लगा होता है, जिससे उन्हें ज़ॉम्बी के बारे में जानकारी आई होती है। लेकिन जेरी मना कर देता है और वो उसे बताता है कि जितने भी लोग इस शिप पर हैं उनका एक मकसद है, लेकिन अगर वो उनकी मदद नहीं करेगा तो उसे और उसके परिवार को इस जहाज से उतार दिया जाएगा। और जेरी अपनी पत्नी से मिलकर उसे जाने के बारे में सब बताता है। हालांकि वो मना करती है लेकिन उसे जाना पड़ता है और वो जाने से पहले उसे फ़ोन देता है जिससे वो बात कर सके और बच्चों को अलविदा कहकर वो चला जाता है। और प्लेन में वो डॉक्टर से बात करता है जो उसे बताता है कि कभी कभी कोई बीमारी जितनी घातक होती है उसका इलाज भी उसी से निकल कर आता है। और वहीं ईंधन कम होने की वजह से ये प्लेन हैमफ्रीजन में लैंड कर देते हैं और जैसे ही ये लोग बाहर निकलते हैं कि ज़ॉम्बी इन पर अटैक कर देते हैं, जिससे डरकर डॉक्टर जैसे ही प्लेन के अंदर भागता है कि गिरने से उसकी बंदूक से गोली निकलकर उसे लग जाती है और वो मर जाता है। लेकिन तभी कुछ लोग आकर उनकी मदद करते हैं और ज़ॉम्बी को मारने के बाद उन्हें अपने कैंप में ले आते हैं। और कैंप में आकर जेरी निराश हो जाता है क्योंकि वैक्सीन बनने की आखिरी उम्मीद डॉक्टर मारा जाता है। और वो उसे बताते हैं कि ये लोग जो ज़ॉम्बी होते हैं वो आवाज़ की ओर आकर्षित होते हैं और सिर्फ सर पर गोली मारने से ही मरते हैं। और वो उसे न्यूयॉर्क और बाकी शहरों की स्थिति के बारे में पूछते हैं, लेकिन वो उन्हें बताता है कि हर शहर का हाल बहुत बेकार है और उनसे उस जीमेल के बारे में पूछता है और वो उसे एक रूम दिखाता है जिसमें सिर्फ हड्डियां और राख होती है और बताता है कि एक डॉक्टर जो आर्मी बेस में था उसे एक दिन एक कोरियन सैनिक जो मर गया था उसकी जांच करने भेजा गया था, लेकिन वो सैनिक ज़ॉम्बी होता है जो डॉक्टर को काट लेता है और कैंप में आकर डॉक्टर अपने सभी मरीजों को वो बीमारी फैला देता है और उसे बांधने के चक्कर में कर्नल और बाकी के लोग भी मारे जाते हैं।
और वहीं डॉक्टर को इस एरिया का पहला मरीज बताया जाता है और वो कोरियन भी कहीं गायब हो जाता है, लेकिन जेरी को वहां कोई सबूत नहीं मिलता। और वहीं हमें पता चलता है कि एक आदमी जिसका पैर बेकार होता है, एक लड़ाई में ज़ॉम्बी उसे छोड़कर बाकी सबको मार देता है और वहीं काटने के बाद लोग 10 से 12 सेकंड में ज़ॉम्बी बन जाते हैं और वहीं कुछ को 5 से 10 मिनट लगते हैं। और वहीं जेरी एक आदमी को देखता है जो CIA का आदमी होता है और वहां बंधा होता है, जो नॉर्थ कोरिया में बंदूक बेचते हुए पकड़ा जाता है और वो उसे बताता है कि नॉर्थ कोरिया ने इस बीमारी से बचने के लिए अपने सभी लोगों के दांत निकलवा दिए थे, जिससे कोई उन्हें काट नहीं सकता था और वो इस बीमारी से बच गए। और वहीं इजराइल ने भी हमले से पहले ही कई बड़ी दीवार बनाकर अपने देश की सुरक्षा को बढ़ा दिया था, क्योंकि उसे पहले जानकारी मिली थी। और वो उसे यरूशलेम इजराइल की एक जगह जाकर एक आदमी से मिलने को कहता है और जेरी वहां जाने के लिए तैयार हो जाता है और वो लोग प्लेन में ईंधन भरने निकल जाते हैं, जिससे जेरी यरूशलेम जा सके। और वो लोग धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, जिससे ज़ॉम्बी उसकी आवाज़ ना सुन सके। लेकिन तभी जेरी पर उसकी पत्नी का फोन आ जाता है, जिससे शोर सुनकर वो जाग जाते हैं और ये लोग ज़ॉम्बी को मारना शुरू कर देते हैं। और तभी एक आदमी उनके कमांडर को काट लेता है, जिससे वो खुद को गोली मार लेता है। और वहीं ईंधन भरने के बाद वो लोग प्लेन लेकर निकल जाते हैं और परमिशन के बाद वो यरूशलेम में उतर जाते हैं। और वहां जाकर जेरी देखता है कि वहां कोई बीमारी नहीं होती है और वो उस आदमी से मिलता है जो उसे बताता है कि उन्होंने हिंदुस्तानी लोगों की एक खबर सुनी थी, जिसमें उन्होंने लिखा था कि वो जिंदा लाशों से लड़ रहे हैं। और इजराइल कोई भी खबर पर काम करने से पहले उसकी 10 आदमियों की एक टीम होती है, जिसमें जो 9 आदमी एक बात पर सहमत होते हैं, उस 10वें आदमी का काम है उस खबर की खोजबीन करना। और उसने बहुत रिसर्च करने के बाद इस बात को सच माना कि ज़ॉम्बी होते हैं और अपने देश की सुरक्षा को बढ़ा दिया। हालांकि किसी को अभी तक नहीं पता कि इस बीमारी की शुरुआत कहाँ से हुई। और वो उसे वो सुरक्षा दीवार दिखाता है और साथ ही दीवार के बाहर हमें ज़ॉम्बियों को दिखाया जाता है जो लाखों की संख्या में होते हैं और सभी लोग खुश होकर एंजॉय कर रहे होते हैं। तभी फिर हम देखते हैं कि ज़ॉम्बी एकदम से एक दूसरे की मदद से दीवार पर चढ़ जाते हैं और अंदर आना शुरू कर देते हैं, जिससे लोगों में अफरा तफरी मच जाती है और वो लोग संख्या में बहुत होते हैं, जिससे वो सबको धीरे धीरे काटना शुरू कर देते हैं। हालांकि ऑफिसर बंदूक से उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं होता है और हेलीकॉप्टर से भी वो अपने लोगों की कोई मदद नहीं कर पाते। और कमांडर एक ऑफिसर को जेरी को प्लेन पर ले जाने को कहता है और हम देखते हैं कि हर तरफ अफरा तफरी का माहौल होता है और ज़ॉम्बी लोगों पर बुरी तरह कूद पड़ते हैं और उन्हें काटना शुरू कर देते हैं।
और वहीं Gerry देखता है कि एक बच्चे को छोड़कर ज़ॉम्बी बाकी सब पर हमला करते हैं और ज़ॉम्बी को मारने के लिए वो लोग बम का इस्तेमाल करते हैं। और तभी एक ज़ॉम्बी ऑफिसर के हाथ पर काट देता है और यह देखकर Gerry उसका हाथ काट लेता है, जिससे उसे बहुत दर्द होता है, लेकिन वो ज़ॉम्बी नहीं बन पाती और उन्हें एक हेलीकॉप्टर लेने आ गया होता है। और जैसे ही वो हेलीकॉप्टर में चढ़ने वाले होते हैं, कुछ ज़ॉम्बी उस पर सवार हो जाते हैं, जिससे हेलीकॉप्टर क्रैश हो जाता है। और Gerry का साथी उसे एयरपोर्ट पर आने को कहता है और हम देखते हैं कि पूरा शहर बर्बाद हो जाता है। और ये लोग जैसे ही एयरपोर्ट पहुंचते हैं कि उसका साथी प्लेन लेकर भाग जाता है, जिससे ये लोग दूसरे प्लेन में चढ़ जाते हैं। और Gerry उस ऑफिसर को एक जगह बिठाकर उसके घाव का इलाज करता है और तभी वो उसे बताती है कि उसका हाथ काटने से वो किसी काम की नहीं है और अब वो सिर्फ एक बोझ है, जिससे Gerry को डॉक्टर की बात याद आती है और वो उन लोगों के बारे में सोचता है जिन पर ज़ॉम्बी हमला नहीं कर रहे होते हैं और उसे कुछ पता चलता है और वो अपनी बीवी को फ़ोन करके उसे टेरी से बात करवाने को कहता है और टेरी से उन रिसर्च लैब के बारे में पूछता है जहां वैक्सीनेशन की दवाई बनती है और टेरी उसे पता दे देता है और उससे पूछता है कि वो कहाँ है और वो उसकी बात कैप्टन से करवाता है और टेरी कैप्टन को लोकेशन बता देता है, जिससे वो वहाँ प्लेन लैंड करवाने के लिए मान जाता है। और वहीं उस प्लेन में एक कुत्ता किसी जगह पर भौंक रहा होता है और फिर वहां से भाग जाता है। तभी वहां से एक ज़ॉम्बी निकलकर एयर होस्टेस को काट लेता है और शोर से Gerry उठ जाता है और वो देखता है कि प्लेन की दूसरी ओर ज़ॉम्बी सबको काट रहे होते हैं और वो सबको उस जगह पर ट्रॉली और बैग लगाने को कहता है, जिससे वो इन्हें देख नहीं सके। लेकिन तभी एक आदमी से बैग गिर जाता है, जिससे वो लोग उन्हें देख लेते हैं और उनकी तरफ आकर कोहराम मचा देते हैं और सबको काटने लगते हैं। और ज़ॉम्बी की बढ़ी हुई संख्या देखकर और खुद को बचता ना देखकर Gerry उन पर एक बम फेंक देता है, जिससे प्लेन आधा फट जाता है और सब लोग हवा में उड़ने लगते हैं। लेकिन Gerry खुद को और ऑफिसर को सीट से बांध देता है और इनका प्लेन क्रैश हो जाता है और Gerry बच जाता है, लेकिन उसके पेट में एक चाकू फंस जाता है और वहीं उसे ऑफिसर भी सही सलामत मिल जाती है और वो दोनों मिलकर रिसर्च लैब की ओर चलने लगते हैं और Gerry वहां जाकर बेहोश हो जाता है और वहीं टियरी को पता चलता है कि Gerry का प्लेन क्रैश हो गया है और वहीं उसकी बीवी उसकी कॉल का इंतजार करती है और तभी एक आदमी आकर उसे बताता है कि उसे टियरी ने बुलाया है।
और टियरी का ऑफिसर उसे बताता है कि Gerry मर गया है और उन लोगों को रिफ्यूजी कैंप में भेजने को कहता है। हालांकि टियरी उसे बताता है कि उन्हें थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए, लेकिन ऑफिसर नहीं मानता और उन्हें रिफ्यूजी कैंप में भेज दिया जाता है। और वहीं हम देखते हैं कि कुछ लोगों ने चाकू निकालकर Gerry का ऑपरेशन कर दिया होता है और होश आने के बाद Gerry से एक आदमी आकर मिलता है और वो उससे पूछता है कि वो कौन है और कहाँ से आया है और वो उसे बताता है कि वो 3 दिन से बेहोश है। और अपनी सच्चाई बताने के लिए Gerry उनकी बात टियरी से करवाता है और टियरी उनसे बात करके उन्हें अपना परिचय देता है और वहीं वो उसे अपनी बीवी के बारे में पूछता है और टियरी उसे सब सच बता देता है, जिससे वो उस पर नाराज़ हो जाता है और तैयार होकर उन्हें ढूंढने जाने लगता है। लेकिन डॉक्टर उसे समझाते हैं कि वो सुरक्षित है, लेकिन Gerry उस पर गुस्सा होता है और वो उसे बताता है कि उसकी बीवी ने ज़ॉम्बी बनकर उसके बेटे को ही मार डाला था और उसे बताता है कि उसे धैर्य रखने की ज़रूरत है। और वहीं वो उन सबको बताता है कि उसने बहुत से ज़ॉम्बियों को देखा है जो बीमार लोगों को काटते नहीं है, क्योंकि उन्हें एक स्वच्छ और हेल्दी शरीर की ज़रूरत होती है अपना रोग फैलाने के लिए। और अगर वो उन्हें यकीन दिला दे कि वो बीमार है तो वो लोग उनसे बच सकते हैं और वो उसकी बात से सहमत हो जाते हैं और उसे बताते हैं कि किसी को पहले खुद को बीमार करके उनके पास जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि वो जो कह रहा है वो सही है या नहीं। और वहीं हमें एक ज़ॉम्बी दिखाया जाता है जो उनकी कैद में होता है और डॉक्टर उसे बताती है कि वो जो इन्फेक्टेड दवाई बता रहा है वो दूसरी इमारत में है, जहां जाना इम्पॉसिबल है, क्योंकि कुछ समय पहले उनका एक डॉक्टर इन्फेक्टेड होकर ज़ॉम्बी बन गया था और अब उस बिल्डिंग में सब ज़ॉम्बी रहते हैं। और जो ब्रिज उनकी बिल्डिंग को दूसरी इमारत से जोड़ता है उन्होंने उसे बंद कर दिया है। और हमें पता चलता है कि वहाँ 80 लोग हैं और Gerry, अफसर और डॉक्टर तैयार होकर जाने लगते हैं। और वहीं एक आदमी उन्हें बताता है कि वो हो सके तो किसी को मारे नहीं, क्योंकि इससे वो गुस्से में आ जाते हैं। और वो सामान हटाकर बिल्डिंग में प्रवेश कर जाते हैं और ज़ॉम्बी से बचते हुए आगे बढ़ते हैं। और वहीं बाकी डॉक्टर कैमरे से उन पर नज़र रख रहे होते हैं और तभी एक ज़ॉम्बी Gerry को देख लेती है, जिससे वो उस पर गोली चला देता है और सब लोग आवाज़ सुनकर आक्रामक हो जाते हैं और इनको मारने के लिए आने लगते हैं। और Gerry उन दोनों को दूसरी ओर भेजकर आवाज़ करके ज़ॉम्बियों को अपने पास बुला लेता है, जिससे ज़ॉम्बी उसके पीछे पड़ जाते हैं और वो उन्हें मारकर वहां से भाग जाता है।
और वहीं बहुत से ज़ॉम्बी उन दोनों के पीछे पड़ जाते हैं, जिससे वो पहली बिल्डिंग की ओर भागते हैं और ज़ॉम्बी के पकड़ने के पहले बिल्डिंग में वापस आ जाते हैं और सब लोग दरवाज़ा लगा देते हैं। और जेरी को भी वो रूम दिख जाता है और डॉक्टर उसे फ़ोन करके दरवाजे का पासवर्ड बता देती है और सब लोग उसे देखते हैं। और जेरी वहाँ बहुत सी दवाइयाँ देखता है और वो उन्हें उठाकर जैसे ही आने लगता है कि एक ज़ॉम्बी उसके दरवाजे पर आकर खड़ा हो जाता है, जिससे वो खुद को इंजेक्शन देने की सोचता है, लेकिन उसे कुछ भी समझ में नहीं आता क्योंकि वहाँ बहुत से इंजेक्शन होते हैं। इसलिए वो एक नोट लिखकर उन्हें दिखाता है जिसमें लिखा होता है कि वो उसके मरने के बाद उसके परिवार को बता दे कि वो उनसे बहुत प्यार करता है, और वो एक इंजेक्शन खुद में लगा देता है। और वहीं सब चिंतित होते हैं कि ये तरीका काम करेगा या नहीं। और कुछ समय बैठने के बाद वो दरवाज़ा खोल देता है, लेकिन वो ज़ॉम्बी उसे नहीं काटता और उसके बगल से गुजर जाता है, जिससे सब खुश हो जाते हैं। और वो दवाई लेकर चला जाता है और कोई भी उसे कुछ नहीं करता और वो दवाइयाँ दे देता है। और फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं और हमें जेरी की फैमिली को दिखाया जाता है जिसे वो लेने आया होता है। और हमें पता चलता है कि बहुत से देश तबाह हो गए हैं और WHO की मदद से सबको वो टीका मिल जाता है और हर जगह हेलीकॉप्टर से टीका पहुंचा दिया जाता है, जिससे सब सुरक्षित हो जाते हैं। और बहुत से ज़ॉम्बियों को जला दिया जाता है और बहुतों को बॉम्ब से उड़ा दिया जाता है। और फिर ये क्लासिक मूवी यहीं ख़त्म हो जाती है। दोस्तों 2013 में आई इस मूवी की IMDb rating 7 है और 19 करोड़ डॉलर में बनी इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस पर 54 करोड़ डॉलर की कमाई की थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर लौटूंगा एक नई मूवी की एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।